दोस्तों हिंदी सीखने के इस सिलसिले को बढ़ाते हुए आज मैं बात करूंगी बा और भा पर दोनों अक्षरों की तमाम तफसील आपके साथ आज इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी तो जब हम बात करते हैं हर्फ बाकी तो जिस तरह से उर्दू में हम बे अलिफ लिखते हैं और जो आवाज आती है वो इसकी है और अगर उर्दू इकुवेलंट की बात करें तो ये बे का इकुवेलंट है इनिशियल या आधा फॉर्म ये है जिसे हम दुचश्मी है की मदद से उर्दू में बना लेते हैं उसको इस तरह से हिंदी में लिखेंगे तो सबसे पहला जो लफ्स मैंने लिया है वो है बाब बाब का मतलब आप जानते हैं अध्याए है बामिया की मात्रा और बा बा बच्च पन यहां पर उर्दू में भी लिखा है फिर है आब कारी बेकार बुजर्ग बगदाद उर्दू में भी लिखा हुआ है बाजीगर उसके बाद बुद्धिमान, बुद्ध, बेपरवा, बहरूपिया, महरूपिया आप जानते हैं जो बहुत अलग-अलग रसिम के भेश बना सकता है बटवारा, बढ़-बढ़ाना, बततहजीबी ये हो गए और उसके बाद हम बात कर लेते हैं आधे बा से बनने वाले अलफाज या फिर उसके इस्तिमाल पर सबसे पहला जो लवज लिया है मैंने वो है अब्बू, आ, फिर उसके बाद आधा बा, जिसको हमने इस तश्दीद के जरीए उर्दू में जिसकी आवाज बनाई थी, आधा बा, बा में बड़े उकी मातरा अब्बू, और फिर उसके बाद बबू, बा, आधा बा, और बा में बड़े उकी मातरा बबू, उसके बाद कबजा तो का के नीचे एक डॉट लगेगा काफ की आवाज के लिए दधा बा, यामिया की मात्रा और जा, तो आधे बा से लफ्स भी बनते हैं, उसके बाद हम आ जाते हैं भा पर, भा की जो आवाज है वो बे दुचश्मी है, अलिफ के साथ जो आती है वो भा की आवाज है, उर्दू की अगर ऐकोलिंट की हम बात करें, तो बे और दुचश्मी हे को जिस तरह से हम लिखते हैं वो हो जाता है भा भा में भी आधे फार्म के लिए वही रूल है कि जब आप इसको ड्रॉप कर देंगे जो भी बचेगा वो हो जाएगा आधा भा तो उसके बाद जो मैंने अलफाज लिए हैं वो है भला भाशा भामया की मात्रा और शामया की मात्रा भाशा जिसका मतलब होता है जबान भोजन भोजन कहते हैं खाने को भतीजा भरोसा भवन यानि इमारत उसके बाद है भूत पूर्व भूत पूर्व का मतलब होता है साबिक जैसे हम फॉर्मर बोलते हैं अंग्रिजी में उसके बाद भगवान, फिर भगदर, भुगतान, भैबीत यानि डरा हुआ, भुकमरी, भन-भनाहाट और भूल-भूलईया उसके बाद आधे बासे बनने वाले कुछ अलफाज मैंने मिसाल के लिए आपको दिये हैं उसमें सबसे पहले है सब, सब का मतलब होता है, well-mannered, cultured, सा, आधा-भाया उसके बाद है सभ्यता, सभ्यता का मतलब होता है, civilization उसके बाद है अभ्यास, आ, आधा-भाय, या मिया की मात्रा और साज, अभ्यास कहते हैं, practice को अभ्यास्त, अभ्यास्त का मतलब जो expert हो, जो trained हो, आधा-भाय, या आधा-साता अभ्यास्त, वो इनसान जो किसी चीज में trained हो तो दोस्तों, आज के लिए हमारी ये पेशकश्ती, उमीद है कि ये वीडियो भी आपके लिए फाइदे मन रहेगा, आपके कमेंट्स का हमें कमेंट्स बॉक्स में इंतजार रहेगा, वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया